कि उस समय के माफिया बॉस के आई ने उन्हें मृत अवस्था में पाया था अपने मातापिता की दुखद मृत्यू के बाद जॉन ने न्याय की तलाश में अपना जीवन समर्पित कर दिया अपने तेज दिमाग के साथ वह कोई साधारन बक्चा नहीं था वह एक मिशन वाला व्यक्ति था जॉन ने अंडर वर्ल्ड में बहुत कुछ सीखा माफिया के तौर तरीके सीखे लेकिन अपने असली इरादों को छिपाए रखा जैसे जैसे साल बीटते गए जॉन ने तरक्की की और आपराधिक दुनिया का एक जाना माना मास्टर माइंड बन गया वह हमेशा एक कदम आगे रहता था अपनी बुद्धी का इस्तिमाल करके अधिकारियों और अपने प्रतिदवंद्वियों को मात देता था जॉन की प्रतिष्ठा ने आखिरकार उसे के आई के सामने ला खड़ा किया वही व्यक्ती जिसने उसे सबसे ज्यादा दर्द दिया था के आई अनवेर हैड अननोविंगली बिफ्रेंड़ेड़ इस ओन एडवरसरी